हेलो नीट पेरेंट्स, कैसे हो आप लोग? ठीक ठाक? तो बिल्कुल अभी हम लोग बात करने वाले हैं कि MOP UP Round में इस बार कितनी सीटें अवेलेबल हो सकता है और कितनी ज़्यादा सीटें 2020 के कंपैरिजन में अवेलेबल हो सकता है, ठीक है। और अगर ज़्यादा सीटें होंगी तो इसका क्या कारण है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हम लोग बारी-बारी से डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और एक और रिक्वेस्ट है आप लोग से कि प्लीज़ कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप लोग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ क्वेश्चन पूछें, सो दैट कि मेरे द्वारा जो भी इन्फॉर्मेशन दिया जाए वो गलत ना हो। क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि बच्चे कुछ चीज़ को हाइड कर देते हैं, सही से बताते नहीं हैं, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि बहुत बार अगर हम कोई चीज़ एज्यूम करके आपको बताएं तो उसमें हो सकता है कि आपके लिए वो चीज़ आंसर मेरा गलत हो। तो प्लीज़ आप लोग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ क्वेश्चन पूछें, उसका सही रिप्लाई दिया जाएगा। तो अब बात करते हैं कि देख-, देखिए, इसका एक सिर्फ यही कारण नहीं है कि इस बार जो स्टेट्स को सीटें नहीं जा रही है इसके कारण आपको MOP UP Round में ज़्यादा सीटें होंगी, इसका सिर्फ यही एक कारण नहीं है, इसका कुछ और कारण है। जैसे कि आपको पता है कि एम-, जो एमसीसी एक रूल लेके आई है कि अगर आप राउंड वन में सीट अलॉट करवाए और उसको अपग्रेड कर-, किए राउंड वन, राउंड टू के लिए, तो याद करना कि अगर राउंड टू में अगर सीट अलॉट हो गया आपको तो आप सारे राउंड के काउंसलिंग से बाहर हो गए, ठीक है। आपको वो कॉलेज लेना ही होगा, आप अपने स्टेट्स के भी राउंड टू से बाहर हो गए, ठीक है। ये कंफ्यूजन है आप अगर आप लोग के माइंड में तो दूर कर लो, नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो इसके कारण क्या हुआ कि बहुत स्टूडेंट्स जिनको इस रूल के बारे में सही से पता था उन्होंने डायरेक्ट फ्री एग्जिट कर लिया था राउंड वन में। यही कारण था कि आपको राउंड टू में जो सीटें अवेलेबल थी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला, बहुत ज़्यादा, अनुमान से ज़्यादा, एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा, ठीक है। और यही चीज़ आपको MOP UP Round में भी होगा, कारण कि जो स्टूडेंट्स अभी हमारे साथ कंटेक्ट कर रहे हैं उनका मैक्सिमम स्टूडेंट्स का यही एक व्यू है कि वो अपने स्टेट्स के राउंड टू को देखना चाहते हैं, ठीक है। और दैट्स वाई बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है राउंड टू में जो अपग्रेड नहीं करवाए, जिनके पास चांसेस है ऑलरेडी फ्री एग्जिट करके आए हैं, वो स्टूडेंट्स राउंड टू में भी छोड़ना चाहते हैं अपना सिक्योरिटी मनी को खो करके। मतलब डेफिनेटली राउंड टू में फ्री एग्जिट नहीं है, मतलब जो उनका सिक्योरिटी मनी था वो चले जाएगा, कोई बात नहीं, लेकिन वो आगे अपने स्टेट्स के राउंड में देखना चाहते हैं। और अगर स्टेट्स के राउंड में अगर कहीं भी कोई दिक्कत हो तो फिर वो MOP UP Round में चांस आजमाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सिचुएशन है और इसी के कारण आपको MOP UP Round में काफ़ी ज़्यादा सीटें देखने को मिलेंगी इस बार, ठीक है। और आपका किसी भी तरह का डाउट्स हो तो प्लीज़ हमारे साथ डिस्कस करें, पूछें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बस फिर एक रिक्वेस्ट है आप लोग से कि जो भी क्वेश्चंस हो इन्फॉर्मेशन कंप्लीट दें, सो दैट कि हमारे द्वारा जो भी इन्फॉर्मेशन दिया जाए वो गलत ना हो, क्योंकि बहुत बार स्टूडेंट्स जो है कुछ अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है, और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं आप लोग से, तब तक के लिए बाय।